Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बंदगोभी और हरे मटर की बहुत ही टेस्टी recipe शेयर करने वाली हूँ, जो कि इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा ना कि सब लोग तारीफ़ करेंगे और हर बार बोलेंगे ऐसे ही बनाने के लिए। बनाने का तरीका मैं बिल्कुल आसान बताऊंगी, तो फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखिएगा। चलिए recipe शुरू करते हैं। चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे और गैस ऑन कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम उसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, एक चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन, एक चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक बड़ा साइज का प्याज इस तरह से कटा हुआ लंबा लंबा। अब इन सारी चीज़ों को मीडियम टू लो फ्लेम पर हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस सॉफ्ट करना है, क्योंकि प्याज का एक अलग ही मीठापन होता है। हल्का सा सॉफ्ट होने के बाद जो बंद गोभी की सब्ज़ी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर लाता है, तो इनको बार बार चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज को बस इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो प्याज जल जाएंगे और इनका जो मीठापन होता है वो ख़त्म हो जाएगा। तो बस इतना ही प्याज को फ्राई करना है। अब हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुछ सेकंड तक मसालों को लो फ्लेम पर ही भून लेंगे, इस तरह से चलाते हुए बार-बार। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी फ्रेश हरा मटर। अब मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा साइज का टमाटर बारीक कटा हुआ। अब हम इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर ही पाँच मिनट तक भूनेंगे ताकि मटर अच्छे से भून जाए और टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरह से बार बार चलाते हुए पाँच मिनट तक भूनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं मटर भी अच्छे से भून चुके हैं और टमाटर भी बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई बंद गोभी। तो देखिए फ्रेंड्स, बंद गोभी को मैं पहले अच्छे से धो ली हूँ, उसके बाद इस तरह से एकदम पतला पतला लंबा लंबा कट कर ली हूँ। बंद गोभी आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं, आप जैसे कट करते हो। अब बंद गोभी को इन सारे चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ढक्कन लगा करके लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट तक सब्जी को पकने देंगे और बीच-बीच में ढक्कन हटा हटा करके सब्जी को चलाते भी रहेंगे।
दस से बारह मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा टेस्टी एंड डिलीशियस बंदगोभी मटर की सब्जी बन के रेडी है। बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी बनेगी। इस तरह से ट्राई ज़रूर करें, बच्चों से लेकर बड़ों तक को सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे धनिया की पत्ती। तो हम इसमें डालेंगे ढेर सारा धनिया की पत्ती। धनिया की पत्ती डाल देने से बंदगोभी की सब्जी में फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम धनिया की पत्ती को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ना कितना आसान तरीका है बंदगोभी मटर की सब्जी बनाना। तो इस recipe को ट्राई ज़रूर करें, सब लोग उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। तो हमारी टेस्टी एंड डिलीशियस बंदगोभी मटर की सब्जी बन के रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स इस recipe को प्लीज़ ट्राई करें, सब लोग तारीफ़ करते नहीं थकेंगे और बार बार बोलेंगे ऐसे ही बनाने के लिए। तो ऐसी ही टेस्टी एंड डिलीशियस recipe देखने और सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये recipe पसंद आई हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।